आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास JBL कंपनी का ये एक neckband आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए। इस neckband के अंदर प्रॉब्लम ये है कि जहाँ पे हमारी ये वायर वगैरह जुड़ती हैं, वहाँ से हमारा प्रिंट वगैरह उखड़ गया है। एक्चुअल में हुआ क्या कि जिस भी कस्टमर का ये neckband है तो उन्होंने इसे घर पे खुद से रिपेयर करने की कोशिश करी और ज़्यादा जानकारी ना होने के कारण उन्होंने गलती से इसके प्रिंट को उखाड़ दिया। तो इस प्रॉब्लम को अब हमें किस तरीके से fix करना है, किस तरीके से वायर को जोड़ना है, सब कुछ मैं आज की वीडियो के अंदर फुल डिटेल से आपको बताऊंगा। तो वीडियो को भाई आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अब हमें क्या करना है, इस प्रॉब्लम को चेक करने के लिए सबसे पहले हमें इसके बोर्ड को बाहर निकालना पड़ेगा। तो हमारी जो ये एक वायर है ये निकली है, कहाँ से निकली है, ये हमारे इस वाले सेक्शन से निकली है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसको खोलना है। अब इसको खोलने के लिए आप इस टाइप का कोई भी ओपनर ले सकते हो या पतला पेचकस ले सकते हो, जो भी आपको ठीक लगे उस हिसाब से ले लेना। अब मेरे पास ये ओपनर है तो सिंपली हम ओपनर से इसको खोलने की कोशिश करेंगे। अब देखिए इसको खोलना कहाँ से, आपको ना कॉर्नर से स्पेस बनाने की कोशिश करनी है इस तरीके से, और जहां से भी आपका ये ओपनर अंदर चला जाए वहीं से आपको इसको जोर लगाना है और इस तरीके से आगे की तरफ कर देना है। ये देखिए मेरा ओपनर अंदर चला गया है, इस तरीके से आपको उठा देना है। आप तरीके से इसको खोलोगे तो इसके एक भी लोग हमारे ब्रेक नहीं होंगे और हम अपना रिपेयरिंग का काम खत्म करके इसको दोबारा से उसी तरीके से पैक कर पाएंगे। अदरवाइज तो फिर लोग वगैरह टूट जाते हैं तो हमें फेविक्विक वगैरह लगानी पड़ती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसको खोल दिया और बड़े आराम से ये खुल भी गया है और ये इसके अंदर सर्किट लगा हुआ है और आप देख सकते हो कि इसके अंदर कोई भी वायर हमारी जुड़ी हुई नहीं है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाना भी चाहूंगा कि यहाँ पे हमारा जो प्रिंट है वो भी उखड़ गया है। थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा। ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो हमारा प्रिंट था ये देख लो, यहाँ से हमारे दोनों प्रिंट यहाँ से उखड़ गए हैं, जिसकी वजह से कस्टमर ने अब मुझे ये लास्ट में दिया है कि भाई इसके अंदर आप कोई तरीके से इसको रिपेयर कर दो। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको यही चीज बताऊंगा कि किस तरीके से अगर आपका भी ऐसे प्रिंट वगैरह उखड़ जाए तो किस तरीके से आपको उस बोर्ड की कंडीशन को देख के उसके अंदर काम करना है। उससे पहले मैं आपको ना इसके अंदर जो और सिस्टम है वो भी दिखा दूं कि यहाँ पे तो ये हो गया कि इसकी जो वायर वगैरह है ये इस तरीके से है और वायर भी आप देख सकते हो, कुछ वायर इसके अंदर तीन ही वायर दिखाई दे रही है, एक जो लाल कलर वाली वायर है वो अंदर की तरफ है यानी वो कट गई है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे fix करना है। दूसरा, इस वायर को जोड़ने से पहले हमें ये भी पता करना पड़ेगा कि कौन सी वायर हमारी किस चीज की है। तो इस चीज का पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस बॉक्स को भी ऐसे खोलना पड़ेगा, तभी हमें पता चलेगा कि कौन सी वायर किस चीज़ की है, कहाँ पे लगी है। तो इसको भी हम खोल लेते हैं। तो इसको भी खोलने के लिए आपको इस तरीके से हल्का सा ऐसे उठा के यहाँ पे ये देखिए कट बन गया और हल्का सा यहाँ पे ओपनर को डालना है इस तरीके से, और ये भी बड़े आराम से हमारा खुल जाएगा। देखो जब आप कोई चीज़ तरीके से खोलोगे तो वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से खुलेगी और आप फिर उस चीज़ को दोबारा से पैक भी कर पाओगे। अगर आप उल्टे सीधे तरीके अपनाओगे तो फिर इसके लॉक वगैरह हमारे ब्रेक हो जाएंगे और फिर बाद में हम फेविक्विक का सहारा लेंगे। तो ये काम आप करो ही ना। तो यहाँ पे देखिए बड़े आराम से खुल गया है और इस बॉक्स के अंदर आप देख सकते हो कि एक हमारी लंबी सी बैटरी है और यहाँ पे ये जो वायर जुड़ी हुई है हमारे स्पीकर के साथ में जुड़ी हुई है। तो इस तरीके से यहाँ पे ऐसे है। अब यहाँ पे आपको क्या देखना है, यहाँ पे हमें देखना है कि कौन से कलर वाली वायर किसके साथ जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे एक तो हमारी ब्लू कलर और ग्रीन कलर वाली जो वायर है हमारे स्पीकर के साथ में जुड़ी है और दूसरी जो हमारी बैटरी के साथ वायर जुड़ी है उसको भी हम देख लेते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे रेड कलर और कॉपर कलर वाली जो वायर है वो हमारे बैटरी के साथ जुड़ी हुई है। तो इस तरीके से आपको पहले देख लेना है। अब यहाँ पे ये चीजें हमने देख ली। अब यहाँ पे हमें वायर को देखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से हमें तीन ही वायर दिखाई दे रही है। लाल वाली तो अंदर चली गई है वायर। तो अब हमें क्या करना है, इस प्लास्टिक को पहले थोड़ा सा निकाल लें ताकि हम देख पाएं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो तीन वायर तो हमें साफ साफ दिखाई दे रही है। जो लाल वाली वायर है वो हमारी अंदर की तरफ है, तो इसको हम थोड़ा सा देखते हैं अगर यहाँ पे पॉइंट मिल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हल्की सी वायर हमें दिखाई देने लगी है लाल वाली। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो लाल वाली वायर है इसको यहाँ पे जम्फर वायर की मदद से इतना पॉइंट हमें मिल गया, बहुत है इतना पॉइंट। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको इसकी पॉलिश वगैरह उतार के यहाँ पे हम इस टाइप की जो जम्फर वायर है इसको जोड़ेंगे ताकि हम इस वायर को थोड़ा सा लंबा कर सके, क्योंकि आप देख सकते हो कि वायर को काफी छोटी है और यहाँ पे हमारी soldering हो नहीं पाएगी। तो सबसे पहले हम इस काम को कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये जो चारों वायर हैं इसको थोड़ा सा हम लंबा कर लेते हैं ताकि हम इसके अंदर यहाँ तक बोर्ड के अंदर वायर को जोड़ पाएं। और बोर्ड में आपको वायर को कहाँ पे जोड़ना है, किस तरीके से जोड़ना है, वो मैं आगे चल के आपको समझाने वाला हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे जम्फर वायर की मदद से ऐसे वायर को जोड़ लिया है और इस वायर को थोड़ा सा हमने लंबा कर लिया है ताकि इसको बोर्ड के अंदर जोड़ने में आसानी रहे। तो इस तरीके से आपको भी कर लेना है। अगर आपकी वायर वगैरह कट गई है, छोटी हो गई है, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। तो वायर तो हमने जोड़ ली। अब देखिए इसके अंदर हमें जोड़ना कहाँ पे है ये चीज भी आप देख लो। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो एक बटन है ये भी हमारी निकल गई है, तो इसका भी मैं आपको बताऊंगा क्या करना है आपको। पहले हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे बी प्लस और बी माइनस दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे इस पॉइंट पे तो आपको बैटरी की वायर को जोड़ना है और यहाँ पे आप देख रहे हो कि दो पॉइंट और हमें दिखाई दे रहे हैं। ये जो पॉइंट है ये कौन से हैं, ये हमारे स्पीकर वाले हैं। तो यहाँ पे ये भी हमारा जो पॉइंट उखड़ा है ये भी हमारा स्पीकर का था, क्योंकि इसके अंदर दो स्पीकर लगे हैं तो दोनों के पॉइंट अलग-अलग दे रखे थे। लेकिन अब हमारा एक प्रिंट तो उखड़ गया है, तो हम क्या करेंगे, दोनों स्पीकर की वायर को इसी पॉइंट पे जोड़ देंगे और बैटरी वाली वायर को यहाँ पे जोड़ देंगे। तो अब इसको किस तरीके से जोड़ना है ये देख लो। यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो कॉपर वाली वायर है और एक जो रेड वाली वायर है ये हमारी बैटरी के अंदर जुड़ी है और ये जो ब्लू और ग्रीन वाला वायर है, ये हमारे स्पीकर की है। तो हमें इसी तरीके से वायर को जोड़ना है। तो मैं क्या करता हूँ, एक बार फटाफट वायर को जोड़ लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ आ सके। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे सभी वायर को जोड़ दिया है। थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा। तो आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने यहाँ पे वायर को जोड़ा है। जो हमारी दोनों स्पीकर वाली वायर है उसको मैंने इन दोनों पॉइंट पे जोड़ दिया है। ये देखिए हमारी चारों वायर हमारे स्पीकर वाले पॉइंट पे जुड़ी हुई है और जो हमारी बैटरी वाली वायर है मैंने यहाँ पे बैटरी वाले वायर पे जोड़ दिया है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि जो बैटरी वाली वायर है ना उसके अंदर प्लस माइनस होता है, तो उसका अंदर आपको खास करके ध्यान रखना है, आप गलती से भी उल्टी वायर मत जोड़ देना। तो ये चीजें आपको देख के अच्छे से यहाँ पे सोल्ड करनी है। तो यहाँ पे मैंने इस वायर को यहाँ पे जोड़ लिया है। अब चलिए इसको हम देखते हैं कि ये जो हमारा सर्किट है इस तरीके से कनेक्शन करने के बाद ये हमारा ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्योंकि हमने सारे इसके कनेक्शन कर लिए। तो इसको ऑन करने से पहले ना हम सबसे पहले इस बैटरी की वोल्टेज चेक करेंगे कि यहाँ पे ये बैटरी हमारे चार्ज है कि नहीं है। पता चले आपकी बैटरी ही चार्ज नहीं है और आप यहाँ से ऑन कर रहे हो तो ये हमारा सर्किट ऑन नहीं होगा। तो सबसे पहले जब भी आप कभी भी किसी सर्किट को ऑन करके देखते हो तो सबसे पहले आपको इसकी बैटरी की वोल्टेज को चेक करना होता है। तो चलिए इसको भी हम पहले चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेरे पास मल्टीमीटर और मल्टीमीटर को हमने डीसी 20 वोल्टेज पे सेट कर रखा है। तो यहाँ पे हमारा मल्टीमीटर होना चाहिए। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बैटरी के दोनों पॉइंट पे मल्टीमीटर की प्रोब रख के यहाँ पे वोल्टेज चेक करेंगे कि जो हमारी बैटरी है ये चार्ज है कि नहीं। तो यहाँ पे हम देखिए इस तरीके से रख रहे हैं और चेक कर लेते हैं कि हमारी बैटरी कुछ चार्ज है कि नहीं। तो इस तरीके से देखिए दोनों पॉइंट पे टच करने पे आप देख सकते हो कि थ्री पॉइंट छियासठ पैंसठ के आसपास वोल्टेज आ रही है। इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारी बैटरी है ये चार्ज है। अब हम यहाँ से सर्किट को ऑन करके देखेंगे, अगर हमारे सर्किट में कोई और प्रॉब्लम नहीं होगी तो ये सर्किट हमारा ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम पहले देख लेते हैं कि इसका पावर बटन कौन सा है। तो इसका पावर बटन यहाँ पे देखिए पीपी लिखा हुआ है, तो ये हमारा पावर बटन है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारी दो बटन निकली हुई, यानी एक बटन तो पहले से निकली हुई थी, एक बटन शायद ये देखिए अभी गिर गई है। तो इस बटन को किस तरीके से लगाना वो आगे चल के मैं बताऊंगा, लेकिन ये जो हमारी पावर वाली बटन है ये ओके है। तो चलिए एक बार इसको हम ऑन करके देख लेते हैं। तो मैं इसको यहाँ पे बटन को दबा रहा हूँ और ये देखिए जैसे मैंने बटन को दबाया तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे लाइट जलना स्टार्ट हो गई है। इस तरीके से ये जो हमारा सर्किट है ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। एक बार हम क्या करते हैं इसको चार्ज लगा के भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको पहले बंद कर लेता हूँ इस तरीके से, ये मैं इसको बंद कर देता हूँ, ये मैंने इसको बंद कर दिया। अब इसको हम चार्ज लगा के भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने इसको जैसे चार्ज लगाया तो हमारी रेड रंग की लाइट यहाँ पे कंटिन्यू जलना स्टार्ट हो गई है। और वीडियो के अंदर आपको लग रहा होगा कि ये लाइट ब्लिंकिंग कर रही है, बट ये लाइट कंटिन्यू जल रही है। ये देखिए मैं लाइट को बंद करूंगा तो आप देख सकते हो ये लाइट हमारी प्रॉपर तरीके से यहाँ पे जल रही है। तो इस तरीके से ये जो हमारी चार्जिंग भी ओके है, यहाँ पे आवाज भी आ रही है और हमने कनेक्शन भी कर लिए हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे इसकी जो बटन है वो हमारी निकल गई है, तो इस बटन को हम किस तरीके से लगाएंगे। तो देखिए इसके अंदर एक बटन तो हमारी पहले से ही निकली हुई थी और एक बटन अभी निकल गई है। तो इसके अंदर क्या होता है, ऐसे पत्ती होती है। ये देखिए यहाँ पे ये हमारी जो पत्ती है बटन की, ये यहाँ पे चिपक गई है। तो इसको हमें इस तरीके से लेना है और ये बिल्कुल हल्की सी होती है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से इस पत्ती को लेना है और ये जो बटन होती है ना, थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, एक बार इसको रख लूँ और इसको बीच में बीच ऐसे फिट कर देना। तो ये देखिए इस तरीके से ये बटन हमारे यहाँ पे लग चुकी है। अब इसके ऊपर ना ऊपर से टेप लगी होती है, ये देखिए इसकी जो टेप है इस तरीके से इसका गोंद उतर गया है। तो हम इस टेप को यूज नहीं करेंगे, यहाँ पे हम सेलो टेप का यूज करेंगे। ये आप देख भी सकते हो कि इसके ऊपर भी सेलो टेप लगी है। तो इस तरीके से यहाँ पे इस पत्ती को रख लेना है। अब इसकी जो पत्ती है वो हमारी गुम हो चुकी है, तो ये पत्ती तो मार्केट में मिलती नहीं है। तो आपको क्या करना है, जैसे आपके पास कोई पुराना सर्किट हो तो उसके अंदर से पत्ती को निकालना है। तो ये देखिए मेरे पास इस तरीके का ऐसे पुराना सर्किट है और इसके अंदर की जो पत्ती है मैंने निकाल रखी है, वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। तो ये देखिए इसकी पत्ती को मैंने पहले ही निकाल लिया है। इस तरीके से आप अपने पुराने सर्किट के अंदर से इस पत्ती को निकाल सकते हो, जो आपका सर्किट पूरा डेड हो चुका हो। तो यहाँ पे इस पत्ती को आपको लगा देना है, क्योंकि ये मार्केट में मिलती नहीं है। इस तरीके से इसको भी हम फिट कर लेंगे। उसके बाद देखिए ये पत्ती हमारी दोनों आ चुकी है। अब इसके ऊपर आपको सेलो टेप लगा देनी है ताकि ये पत्ती हमारी निकले ना दोबारा से। तो ये देखिए मैं सेलो टेप पहले लगा लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए मैंने बटन को लगाने के बाद यहाँ पे ऊपर से दोनों बटन के ऊपर टेप लगा दिए ताकि ये बटन हमारी बाहर की तरफ ना निकले। इसी तरीके से अगर आपकी कभी ये पत्ती वगैरह गुम हो जाए तो ऐसे आप पुराने सर्किट से पत्ती वगैरह को निकाल के आप लगा सकते हो और यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने बटन को भी लगा लिया और इसके सारे कनेक्शन भी कर लिए हैं। अब चलिए इसको मैं फटाफट फिट कर लेता हूँ और फिर आगे चल के आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से ये देखिए मैंने इसको पूरा अच्छे तरीके से पैक कर लिया है और ये जो neckband है ये पूरे अच्छे तरीके से पैक हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए मैं इसको ऑन करता हूँ तो आप देख सकते हो कि ये जो हमारा neckband है यहाँ पे नीले रंग की लाइट जलने लगी है, ये हमारा स्टार्ट हो गया है। तो इस तरीके से अब ये neckband बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। तो इसी तरीके से आप भी अपने किसी भी कंपनी के neckband को उसके वायर के कनेक्शन वगैरह को पहचान के उसकी वायर वगैरह को जोड़ सकते हो और अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।